Hello students, welcome back to my channel Lucky Lecturer. आज का जो वीडियो है क्लास ट्वेल्थ के लिए है। ये वीडियो क्लास ट्वेल्थ के फिजिक्स से बनाया गया है। ये फिजिक्स का चैप्टर नंबर फर्स्ट है, ठीक है। चैप्टर का नाम है वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र। क्या है? वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र, जिसे इंग्लिश में कहते हैं इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड। तो ठीक है, आज हम वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र के एक ऐसे टॉपिक के बारे में बताएंगे आपको जो कि आपके Board Exam 2024 के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो जो टॉपिक है वो है Coulomb Ka Niyam. अब Coulomb Ka Niyam क्या होता है, इसको मतलब न्यूमेरिकल्स रूप में कैसे लिखते हैं और इसके जो कुछ क्वेश्चन है, मतलब एक न्यूमेरिकल्स भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। तो आइए चलते हैं, शुरू करते हैं। पहला जो टॉपिक है, पहला यही मेन टॉपिक है, ठीक है। जो टॉपिक है वो है Coulomb Ka Niyam, Coulomb's law, ठीक है। तो आइए चलते हैं, देखते हैं क्या होता है Coulomb Ka Niyam, ठीक है। तो लिखा हुआ है, सन 1785 ईस्वी में फ्रांसीसी वैज्ञानिक कूलाम ने प्रयोगों के आधार पर दो आवेशों के बीच कार्य करने वाले बल के संबंध में एक नियम दिया, जिसे Coulomb Ka Niyam कहते हैं, ठीक है। तो क्या बताया उन्होंने? Coulomb Ka Niyam. जो कूलाम जी थे, कूलाम एक वैज्ञानिक थे जो कि कहाँ के थे? फ्रांस के रहने वाले थे, ठीक है। जो फ्रांस के रहने वाले थे जिनका नाम कूलाम था, वो एक वैज्ञानिक थे। उन्होंने 1785 ईस्वी में मतलब क्या किया कि दो आवेश लिए, ठीक है। उन्होंने क्या किया, दो दो आवेश लिए। मान लीजिए कोई आवेश है इधर Q1, ठीक है, उसके बाद में दूसरा आवेश है Q2, ठीक है। ये मान लीजिए कोई दो आवेश है। अब इन दो आवेशों के बीच में उन्होंने देखा कि कोई फोर्स मतलब कोई बल अप्लाई हो रहा है। इस बल के संबंध में उन्होंने एक नियम दिया, मतलब इन दोनों आवेशों के बीच में कुछ मतलब चाहे आकर्षण का बल हो चाहे प्रतिकर्षण का बल हो, ये अप्लाई हो रहा था। तो जो ये बल अप्लाई हो रहा था, इस बल को हम वैद्युत बल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वैद्युत बल। इस बल को हम वैद्युत बल बोलते हैं, ठीक है। तो इन्होंने इसी बल के संदर्भ में एक नियम दिया जिसे हम Coulomb Ka Niyam कहते हैं, ठीक है। तो आइए चलते हैं, देखते हैं Coulomb Ka Niyam जो है वो मतलब रियलिटी में कैसा नियम है, क्या है नियम, इसके इस नियम के बारे में क्या है, आइए देखते हैं, ठीक है। तो देखते हैं, इस नियम के अनुसार लिखा हुआ है, इस नियम के अनुसार लिखा हुआ है, दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण का बल दोनों आवेशों की मात्राओं के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी, मतलब उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। तो क्या है ये नियम जो दिया उन्होंने, बताया कि दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच जो लगने वाला आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण का बल है वो दोनों आवेशों की मात्राओं के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। इस नियम के अनुसार कूलाम जी ने ये इतना पूरा बताया, ठीक है। अब इसको न्यूमेरिकल फॉर्म में कैसे प्रदर्शित करेंगे, आइए देखते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए कोई दो बिंदु, दो स्थिर बिंदु आवेश जो हैं, मान लीजिए कोई एक बिंदु इधर है जिसपे Q1 आवेश है तथा एक बिंदु इधर है जिसपे Q2 आवेश है, ठीक है।
दो स्थिर बिंदु आवेश हैं, ठीक है, इनके बीच की जो दूरी है मान लीजिए आर है, ठीक है। तो जो इन्होंने नियम में बताया है, नियम में क्या बताया है कि जो इनके बीच लगने वाला आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण का बल है, मतलब ये जो बल है आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण का, ये बल वैद्युत बल ही है, ठीक है। तो यहाँ आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण इसलिए कह दिए हैं, अगर ये समान प्रकार के आवेश हैं तो इनमें प्रतिकर्षण का बल लगेगा, और अगर ये विपरीत प्रकार के आवेश हैं तो इनमें आकर्षण का बल लगेगा, ठीक है। तो इन्होंने इस कारण से यहाँ पे आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण शब्द का उल्लेख किया है, ठीक है, इस नियम के अनुसार, ठीक है। तो अब मान लीजिए देखिए यहाँ एक डायग्राम बनाया गया, इसमें लिखा हुआ है क्यू वन क्यू टू, ये दो बिंदु आवेश हैं, एक यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है वो आर है, ठीक है। अब इसको हम लिख भी दिए हैं कि माना क्यू वन तथा क्यू टू दो बिंदु आवेश हैं जो एक दूसरे से आर दूरी पर स्थित हैं, ठीक है। तो उनके बीच जो लगने वाला बल एफ हो तो नियम के अनुसार, तो नियम के अनुसार क्या होगा आइए जानते हैं, ठीक है। नियम के अनुसार क्या होगा, तो नियम में हम लोगों ने पढ़ा है कि जो बिंदु दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण का बल होता है वो दोनों आवेशों की मात्राओं के अनुक्रमानुपाती, मतलब जो आवेश हुए क्यू वन तथा क्यू टू उनके अनुक्रमानुपाती होगा। क्या अनुक्रमानुपाती होगा? जो कि फोर्स है, ठीक है। तो एफ अनुक्रमानुपाती Q one Q one into Q two, ठीक है। और दूसरा हुआ लिखा हुआ वह एफ अनुक्रमानुपाती वन अपान आर स्क्वायर. अब वन अपान आर स्क्वायर क्यों कर दिए हैं? क्योंकि जो सूद जो वो नियम बताया गया है उसमें बताया गया है कि जो बल होता है उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, इस कारण इसको हम एफ अनुक्रमानुपाती वन अपान आर स्क्वायर कर दिए हैं, ठीक है। इतना समझ में आया होगा। उसके बाद में देखिए अब हम यहाँ से दोनों, यहाँ जो एफ अनुक्रमानुपाती क्यू वन क्यू टू है वह एफ अनुक्रमानुपाती वन अपान आर स्क्वायर है, ठीक है। तो इसको एक फॉर्म में लिख देते हैं, तो एफ अनुक्रमानुपाती Q one into Q two upon R square, ये इतना होगा, ठीक है। अब हम जब ये अनुक्रमानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो एफ बराबर हो जाएगा के बराबर K into Q one Q two upon R square, ठीक है। अब यहाँ जो के आया है, देखिए अनुक्रमानुपाती जब हटाए हैं तो एक सिंबल आ गया के, ठीक है, जहाँ के क्या है, के एक नियतांक है जिसे परावैद्युत नियतांक कहते हैं, ठीक है। तो के क्या है, के यहाँ एक नियतांक है जिसे परावैद्युत नियतांक कहते हैं, ठीक है। अब के का जो मान होगा ना वो आवेशों के बीच के, मतलब जो आवेश है ये यहाँ पे जो आवेश है, जो के का मान होगा वो इन आवेशों के मान के माध्यम पर, आवेशों के बीच के माध्यम पर तथा आवेश दूरी व बल के मात्रकों के मान पर निर्भर करेगा, ठीक है। इतना आपको समझ में आया होगा, ठीक है।
तो अब कुछ और मैं आपको आगे इसके के के बारे में बता रहा हूँ कि जो के है ये प्रयोगों द्वारा पता किया गया है कि के का जो वैल्यू होता है वो नाइन इंटू टेन के पावर नाइन, अब इसका के का एक मात्रक भी होगा, ठीक है। तो इस मात्रक को हम कैसे पता करेंगे, इसी सूत्र से हम पता करेंगे के का मात्रा। किस सूत्र से, जो एफ बराबर K into Q one Q two upon R square, इसी सूत्र से हम पता करेंगे किसका मात्रा के का। तो देखिए अगर के यहाँ पे है, के को यहीं रहने दें, एफ जो है एफ के पास इस आर स्क्वायर को भेज दें तो एफ जो है वो आर स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। और बराबर यहाँ देखिए बराबर Q one into Q two, ये जो दोनों हैं ये मल्टीप्लाई के रूप में है, तो इधर आएगा तो डिवीजन के रूप में हो जाएगा, ठीक है। तो जो के है के बराबर हो जाएगा एफ आर स्क्वायर, क्या हो जाएगा एफ, एक मिनट लिख के बता रहे हैं, एफ के बराबर हो जाएगा F into R square upon Q one into Q two, ठीक है, ये इतना हो जाएगा। अब जो के का वो मात्रक निकलेगा वो एफ का मात्रक होता है न्यूटन, आर का मात्रक होगा मीटर, तो मीटर स्क्वायर हो जाएगा upon Q one into Q two है। तो ये आवेश, आवेश का मात्रक कूलाम होता है, तो डबल आवेश है तो कूलाम स्क्वायर। तो जो क्यू के का मान आया है वो न्यूटन पर मी, ओ सॉरी न्यूटन मीटर स्क्वायर पर तो कूलाम स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। ये इतना आपको समझ में आया होगा। तो जो के का मान है, के का मान जो है वो नाइन इंटू टेन के power nine newton metre square पर तो कूलाम स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। ये के का मान हो जाएगा, ठीक है। अब एक और फार्मूला मैं आपको बता रहा हूँ कि जो प्रयोग किए गए उसमें एक चीज़ ये बताया गया है कि जो के होता है, के का value one upon four pi epsilon naught के बराबर होता है, इसके बराबर होता है, ठीक है। ये जो है एप्सिलॉन not इसे कहते हैं, इसे वैद्युतांक कहते हैं, वैद्युत वैद्युतांक कहते हैं, ठीक है। ये वैद्युतांक नियतांक होता है, एक, एक प्रकार का ये भी नियतांक है, इसका भी एक वैल्यू होता है। अब इसका वैल्यू पता करने के लिए हम क्या करेंगे, के का वैल्यू यहाँ पे रखेंगे। तो के का वैल्यू अगर रखेंगे तो नाइन इंटू टेन के power nine equal to one upon four pi epsilon naught, ठीक है। अब एप्सिलॉन not को वहीं रख देने, रहने देते हैं, तो जो ये हो जाएगा one upon four pi into multiply nine into ten to power nine, ठीक है। अब जो एप्सिलॉन not का जो वैल्यू आएगा वो हो जाएगा eight point eight five into ten के पावर माइनस टेन के पावर माइनस ट्वेल्व। अब इसका मात्रक क्या होगा, अब इसका मात्रक देखिए यहाँ से पता हो जाएगा, इसका मात्रक क्या होगा, के का मात्रक क्या होगा, तो के का मात्रक होता है न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम स्क्वायर। अब जो इसको हम ऊपर भेजेंगे तो ये भी उल्टा हो जाएगा, तो coulomb square upon newton पर metre, sorry coulomb square newton metre square हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा इसका, Coulomb square प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर, ये हो जाएगा किसका, एप्सिलॉन not का मात्रक, ठीक है। तो अगर के का जो वैल्यू आया, के का जो मतलब यहाँ के का जो मान हम पता किए हैं प्रयोगों द्वारा one upon four pi epsilon naught, इसको अगर हम इस फॉर्म में लिखें जो कि यहाँ लिखा हो F equal to K Q one Q two upon R square, तब जो वैल्यू आएगा वो हो जाएगा F equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square, ठीक है। ये हो जाएगा एफ का वैल्यू, जो कि मेन फार्मूला यही है। इसी बेसिस पे आपको कई सारे ये वो न्यूमेरिकल्स लगाने रहेंगे, ठीक है, न्यूमेरिकल्स, न्यूमेरिकल्स लगाने रहेंगे, ठीक है, इसी वाले फार्मूला पे, इसी फार्मूले पे, ठीक है। तो आगे मैं आपको एक फा-, एक न्यूमेरिकल बताने जा रहा हूँ, आप बड़े ही ध्यान से इस न्यूमेरिकल को देखना, ठीक है। तो जो नियम आया हम लोगों का, उस नियम पे हम एक क्वेश्चन मतलब एक न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, जो कि आपके ही बुक एनसीईआरटी से बनाया गया है, मतलब आपके बुक एनसीईआरटी से ही लिया गया है, ठीक है। तो देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन में लिखा हुआ है, वायु में एक दूसरे से 30 सेंटीमीटर दूरी पर रखे दो छोटे आवेशित गोलों पर क्रमशः दो गुणे टेन के दस के पावर माइनस सात कूलाम तथा तीन गुणे दस के पावर माइनस सात कूलाम आवेश हैं, ठीक है। तो उनके बीच कितना बल होगा, ठीक है। अब ये जो क्वेश्चन पूछ रहा है इसमें क्या बोल पूछ रहा है, फोर्स पूछ रहा है, मतलब एफ जो होगा वो एफ कितना होगा। अब हम लोग को दिया हुआ है कि वायु में एक दूसरे से 30 सेंटीमीटर दूरी पर, अब 30 सेंटीमीटर जो दूरी है वो आर है, ठीक है। आर का वैल्यू कितना हुआ है, 30 सेंटीमीटर दूरी, ठीक है। रखे दो आवेशित गोलों पर क्रमशः, ये देखिए ये Q1 का वैल्यू दिया हुआ है, ये Q2 का वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है। तो उनके बीच कितना फोर्स है ये आप हम लोग को सॉल्व करना है, ठीक है। तो अब देखिए फार्मूला क्या होता है, फार्मूला होता है F equal to one upon four pi epsilon naught into Q one Q two upon R square. तो हमको क्यू वन दिया हुआ, क्यू टू दिया हुआ और उसके बाद में आर स्क्वायर का मतलब आर का वैल्यू भी दिया हुआ है, ठीक है। अब हमको पता है कि one upon four pi epsilon naught जो होता है वो के के बराबर होता है, ठीक है। और जो के का वैल्यू होता है वो होता है नाइन गुणे टेन के power nine newton metre square पर सेकेंड स्क्वायर। ये इतना किस, किसका वैल्यू होता है, ये के का वैल्यू होता है, ठीक है। तो आइए चलते हैं, शुरू करते हैं, देखते हैं सवाल कैसे सॉल्व होगा। तो सबसे पहले देखिए सॉल्यूशन लिख दिए हैं, ठीक है। उसके बाद हम लिख दिए हैं गिवन that. Given that मतलब हुआ कि ये चीज़ें जो जो चीज़ें इसमें दिया हुआ है उसको हम लिख दिए हैं गिवन that, ठीक है। तो अब जो दूरी आर है, आर का जो वैल्यू दिया हुआ है वो है तीस सेंटीमीटर, ठीक है, तीस सेंटीमीटर। तो सबसे पहले जो सेंटीमीटर है उसको हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो मीटर में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले हमको एक हज़ार से डिवाइड करना होगा, ठीक है। अब एक हज़ार से डिवाइड करेंगे तो जो वैल्यू आएगा वो जीरो पॉइंट, ओ सॉरी हाँ, जीरो पॉइंट थ्री जीरो आएगा, ठीक है। अब ये मीटर में कन्वर्ट होगा, ठीक है।
ये दिया हुआ है। उसके बाद में हम लोगों को दिया हुआ है Q1 तथा Q1 Q2 का वैल्यू, ठीक है। तो Q1 का वैल्यू कितना दिया हुआ है, Q1 का जो वैल्यू है टू गुण two multiply ten to power minus seven coulomb, ठीक है, कूलाम दिया हुआ है। उसके बाद में Q2 का जो वैल्यू दिया हुआ कितना हुआ है, वो दिया हुआ है तीन गुणे दस के पावर माइनस सात कूलाम, ठीक है। अब इतना वैल्यू हमको पता, मतलब अब इतना दिया हुआ, अब हमको सूत्र पता है कि फार्मूला क्या होता है। तो क्या होता है फार्मूला, जो एफ होता है F equal to one upon four pi epsilon naught Q one into Q two upon R square, ठीक है। अब हमको आर स्क्वायर, अब हमको इसका वैल्यू पता है और ये सब दिया हुआ है इसका वैल्यू, ठीक है। तो हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो one upon four pi epsilon naught का जो वैल्यू होता है वो नाइन इंटू टेन के पावर नाइन, और उसके बाद में ये भी मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब क्यू वन का वैल्यू दिया हुआ, क्यू वन का टू गुणे टेन के पावर माइनस सेवन कूलाम और क्यू टू का थ्री गुणे टेन के पावर माइनस सेवन कूलाम, ये इतना दिया हुआ है, ठीक है। तो देखते हैं टू गुणे टेन के power minus seven into three गुणे टेन के पावर माइनस सेवन। अब अपान में आर स्क्वायर दिया, आर का वैल्यू कितना है, zero point zero point three zero metre, ठीक है, ये आर का वैल्यू है, ठीक है। तो यहाँ आर का वैल्यू लिख दे रहे हैं जीरो पॉइंट थ्री जीरो इसका वैल्यू स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद में इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो एफ इक्वल टू हो जाएगा, जो हम लोगों का आंसर आएगा वो सिक्स इंटू टेन के power minus three minus three newton, ठीक है। ये इतना हम लोगों का वैल्यू आएगा, ठीक है। ये इतना एफ मतलब हम लोगों का जो वैद्युत बल है उसका इतना वैल्यू आया सिक्स मल्टीप्लाई टेन के पावर माइनस थ्री न्यूटन। अब जो ये बल होगा ये आकर्षण का होगा या प्रतिकर्षण का होगा, ये भी हम लोगों को पता करना है, ठीक है। तो अब देखिए क्यू वन कितना दिया हुआ, क्यू वन दिया हुआ है टू गुणे टेन के पावर माइनस सेवन कूलाम और क्यू टू दिया हुआ है थ्री गुणे टेन के पावर माइनस सेवन कूलाम, ठीक है। तो जो आवेश हैं ये कि समान आवेश है, मतलब वैल्यू अलग अलग है, लेकिन ये एक पॉजिटिव एक निगेटिव ना होकर दोनों पॉजिटिव हैं। तो इस कारण से ये जो वैल्यू हो, इस ये जो फोर्स अप्लाई हो रहा है इस पर जो वैद्युत बल लगेगा वो प्रतिकर्षण का बल लगेगा, ठीक है। किसका लगेगा, प्रतिकर्षण का बल इस पर लगेगा, ठीक है, प्रतिकर्षण का बल इस पर अप्लाई होगा, ठीक है। तो ये इतना आपको समझ में आया होगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर यहाँ शुरुआत से लेकर लास्ट तक जो पूरा हम बताएं आपको, अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ठीक है। चैनल को भी सब्सक्राइब अगर ना किए हो तो कर लें, ठीक है।